नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। Bihar में इस बार होने वाले पंचायत चुनाव बेहद ही खास होने जा रहा है। आपको बता दें कि इस चुनाव को लेकर कई सारी खबरें पहले भी आती रही हैं जो हम आपको बताते रहे हैं। अब हम ये बता रहे हैं कि इस बार के bihar panchayat chunav में जिंदा ही नहीं बल्कि मरे हुए लोग यानी कि मुर्दा भी Vote डालने आएंगे। थोड़ा सा अचरज जरूर हो रहा होगा आपको, लेकिन ये बात फैक्ट है। कैसे, हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। Bihar में इस बार पंचायत चुनाव काफी दिलचस्प होने वाला है। इस बार जीवित ही नहीं बल्कि मृतक भी अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। ये चुनाव के लिए बनी मतदाता सूची बता रही है। दरअसल मतदाता सूची में सालों पहले मर चुके लोगों का भी नाम दिया गया है। सूची जारी होने के बाद ये चर्चा का विषय बना हुआ है। मामला सुपौल जिले के सदर प्रखंड के बैरिया वार्ड नंबर 12 का है। यहाँ की मतदाता सूची में कई ऐसे ग्रामीणों का नाम शामिल है जिनकी मौत हो चुकी है। मृत मतदाताओं में परमेश्वर राम, दुलारी देवी, सिया देवी और जागेश्वर पोद्दार शामिल हैं। मृतकों के मतदाता सूची में नाम आने के बाद उनके परिजन हैरान हैं। परमेश्वर राम और दुलारी देवी के पुत्र दिनेश राम ने बताया है कि उनके पिता और माता करीब तीन साल पहले ही गुजर चुके हैं। अब तो राशन कार्ड से भी उनका नाम हट गया, लेकिन पता नहीं कैसे चुनाव के लिए जो जारी मतदाता सूची है उसमें उनका नाम दे दिया गया है। वहीं जागेश्वर पोद्दार के परिजन बताते हैं कि उनके दादा की करीब पांच साल पहले मौत हो चुकी है। जिला प्रशासन की ओर से उनके नाम का मृत्यु प्रमाण पत्र भी बन गया है। बावजूद इसके विभाग द्वारा उनका नाम मतदाता सूची में दे दिया गया है। सिया देवी के पति महेंद्र राम का कहना है कि उनकी पत्नी की मौत को करीब एक साल हो चुके हैं। मतदाता सूची में गड़बड़ी सिर्फ मृतक तक ही नहीं सीमित है, कई ऐसे मतदाता भी हैं जिनके वार्ड में हेर फेर भी कर दिया गया है। हैरत की बात तो यह है कि लोग एक परिवार में बावजूद मतदाता सूची में अलग अलग वार्ड के बन गए हैं। इसके बाद अब ग्रामीण के लिए ये परेशानी बन गई है। वार्ड बारह निवासी लक्ष्मी राय बताते हैं कि मतदाताओं से पूछे बिना जिला प्रशासन ने मतदाता सूची जारी कर दी है। उन्होंने बताया कि उनके पिता हलधर राम का नाम वार्ड ग्यारह की मतदाता सूची में दिया गया है, तो उन्हें वार्ड बारह की मतदाता सूची में भेज दिया गया है। लोगों का कहना है कि बीएलओ को भी इसकी जानकारी दी गई, लेकिन वो अगली बार सुधार की बात कहकर मामले को टाल रहे हैं। लोगों का कहना है कि मतदाता सूची तैयार होने से पहले कोई भी कर्मी पूछताछ के लिए नहीं आया था। डीपीआरओ संतोष कुमार ने बताया कि मृतकों के मतदाता सूची में नाम आने की जानकारी नहीं है। हालांकि अंतिम मतदाता सूची अभी जारी होना बाकी है। अगर कहीं ऐसा है तो मृतकों का नाम मतदाता सूची से हटाया जाएगा। ऐसे व्यक्ति जिनका मतदाता सूची में नाम नहीं है उन सभी का नाम जोड़ा जाएगा। इसके लिए जल्द ही आदेश जारी कर सुधार किया जाएगा। लेकिन लोगों में इस बात को लेकर खलबली है, चिंता है और लोग इस बात से नाराजगी जाहिर कर रहे हैं कि मतदाता सूची में नाम डालने से पहले कोई भी पदाधिकारी, कोई भी कर्मी क्यों नहीं आया जानकारी लेने के लिए कि कौन जिंदा है और कौन मर चुका है। ऐसे में जो मतदाता सूची निकलकर सामने आई है, जो बनकर लोगों के सामने आई है, उसमें उसे देखने के बाद अब यही कहा जा सकता है कि Bihar के पंचायत चुनाव में इस बार जिंदा के अलावा मुर्दा भी Vote डालने आएंगे।
आप बने रहें Live Cities के साथ, तमाम खबरें आपको देंगे, लेकिन उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, इसके अलावा Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।